मुरादबाद शहर स्मार्ट सिटी में आ चुका है और ऐसे में स्मार्ट सिटी के छेतर में काम भी किया जा रहे हैं नगरनेगम लगतार शहर को स्वच और सुंदर बनाने के लिए एनेक प्रकार की योचनाई भी तयार कर रहा है मगर आज भी मुरादबाद शहर के कई स्थाने से हैं जहां पर समस्याओं की वज़ा से इस्थानिय नागरिकों को परिशानियों का सामना करना पड़ता है मुरादबाद महानगर के वाट 3 मिलन विहार में तूटी सड़कें और प्रकाश की ववस्था दुरुस्त ना होने के चलते इस्थानिय निवासियों को परिशानियों का सामना करना पड़ता है कई बार इस्थानिय नागरिकों ने पाशल से शिकायत की हैं अगर कोई समस्या का समधान नहीं हुआ इस्थानिय निवासियों का ही कहना है कि तूटी सड़कें और गंदगी की वज़ा से आई दिन यहां समस्या खड़ी हो जाती है साफसफाई ठीक धंग से नाहुनी की वज़ा से बीमारियां पहने का डर भी वना हुआ है साथी प्रकाश की ववस्था भी दुरुस्त नहीं है और कई बार प्रकाश की ववस्था दुरुस्त नाहुनी की वज़ा से आई दिन यहां पर सड़काच से भी होते हैं नगरनेगन प्रशासन से इन समस्याओं के समधान करने के लिए इस्थानिय निवासियों ने मांगी है। इसकी शिकायट आपने क्या पारशत से करी थी या निगम के अधिकारियों से की थी। अब आप लोग की क्या मांग है क्या होना चीए लाइट लग जाए और नाली बन जाए नाली के सफाई होती है। जी क्या समस्या है और कौन से वाड की समस्या है। यहां के पानी नाली तुकी हुई है। पीरे मर रहा है। आए दिन बच्चों को चोट लग रहा है। इस कौन से वाड है। बाट तीन है। यहां का बाट मिंबर है। ग्रोपा देवी। क्या परिशानी हो जाती है इस पुल्या के तूपने के बादूपने से पानी का जल भरा हो जाता है। पानी का इसकी शिकायद करी थी आपने एक दो बार। ग्रोपा जबी से शिकायद कुई है। कोई हल निकला भी दर। कुछ नहीं है। तो ही हो जाएगा बन जाएगा और कोई समस्या का हल नहीं नहीं है।